अब एग्जांपल देखते हैं कि function with no argument and no return value, function with no argument and no return value. तो इसका एक एग्जांपल ये हो सकता है कि पहले हम क्या करेंगे, हैश इंक्लूड ये हमने लिखा, यहाँ पे क्या है कि वॉइड माई function, यहाँ पे उसके बाद मैंने यहाँ पे प्रिंट किया कि यहाँ पे print first line in my function यहाँ पे क्लोज कर दिया। तो ये क्या हो गया हमारा जो हमने function डिफाइन कर दिया। उसके बाद हमारा क्या आ गया, मेन function. तो मेन function में अब क्या हो गया, इसमें हमने ये लाइन लिखा प्रिंटफ इनसाइड मेन, उसके बाद है हमारा second line printf calling my function. इसके बाद हम कॉल कर रहे हैं और my function, तो ये क्या प्रिंट करेगा, इनसाइड मेन प्रिंट हो जाएगा, printf calling my function ये प्रिंट होगा और my function ये function कॉल हुआ। और आप देख सकते हो ये वैल्यू कोई रिटर्न नहीं कर रहा हमारा, एक बार कंट्रोल यहाँ पे आएगा हमारा प्रोग्राम ख़त्म। उसके बाद हम अगर यहाँ पे कुछ प्रिंट कर रहे हैं तो फिर यहाँ पे कंट्रोल आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे क्या है कि कोई भी वैल्यू प्रिंट नहीं हो रहा, रिटर्न नहीं हो रहा और कुछ आर्ग्यूमेंट भी नहीं ले रहा है ये। तो ये हो गया हमारा सिंपल सा example function with no value, no return type and no argument.